डिफ़िकल्ट क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है कि इन्फ्लुएंस ऑफ SOCIALISATION PRACTICES। पहले क्वेश्चन को समझ लीजिए। SOCIALISATION PRACTICES, इससे थोड़ा सा डर जाते हैं। कुछ नहीं है, जेंडर के पेपर में 40% 50% पॉइंट रिपीट ही होने हैं, वो भी अलग बना देता हूँ, अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता तो वो जड़ दो। इंडियन फैमिलीज, अब ये है कि influence of SOCIALISATION PRACTICES in families on GENDER IDENTITY, तीन कंसेप्ट है इसमें। ए, ए ये दूसरी तरह क्या बन सकता है क्वेश्चन कि role of FAMILY SOCIALISATION PRACTICES on GENDER IDENTITY। Okay, इसकी जगह पर स्कूल भी आ सकता है, स्कूल पर डिफरेंट क्वेश्चन वैसे कर लेंगे। तो ये पहले कंसेप्ट है। इट मीन्स फैमिली तो चलो आपको पता है, आ, इसको थोड़ा सा डिफाइन करना है। GENDER IDENTITY को ज़रूर हर हालत में डिफाइन करना है, सोशलाइजेशन प्रोसेस को डिफाइन करना है। ये मेन आपकी इंट्रोडक्टरी पॉइंट होंगे कि इनको डिफाइन करना है। सबसे पहले इनको डिफाइन करते हैं, साथ साथ में हिंदी में भी बताऊंगा। ये पहले एक वर्ड सेंट्रल बताऊंगा कि अगर डेफिनेशन नहीं याद होती तो आपने उस वर्ड को याद रखना है। अब हम क्या करने लगे हैं कि लिंग पहचान, ये रहा इंग्लिश में, यहाँ पर अंडरलाइन नहीं की, ये पहले यहाँ पर थोड़ा लर्न कर लेते हैं कि जो सेल्फ आइडेंटिटी आप समझते हो, self identity, self identity, identity, okay, आपकी पहचान। तो जब आपसे ये पूछा जाता है कि आप कौन हो, है ना, तो आप सोचते हो मैं बलवान हूँ, मैं कमज़ोर हूँ, मैं इंटेलिजेंट हूँ, मैं कम इंटेलिजेंट हूँ, मैं गरीब हूँ, मैं काबिल हूँ, मैं कम काबिल हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, मैं सुंदर लगता हूँ, मैं नहीं सुंदर लग, ये आपने अपना एक कंसेप्ट बनाया हुआ है। इसको इजी कर लो, ये आप हो गया सेल्फ कंसेप्ट, कंसेप्ट। अच्छा, नॉर्मली ये कंसेप्ट कहाँ से बनता है? ये कंसेप्ट आपका सोशल इंटरेक्शन जो आप करते हो, तो वो जो society है, ये सोशल लिख दिया society, ये आपको फीडबैक देती है कि यार तुम तो ये भी नहीं कर सके। जब वो ऐसा कहती है तो आप बना लेते हो कि मैं कमज़ोर हूँ, वीक हूँ, ये सोच लिया, अरे वाह आपने ये कर दिया, है ना, रीइंफोर्स किया, तो आपको लगता है आप स्ट्रांग हो। आप society के कॉन्टेक्स्ट में सोचते हो, society के कॉन्टेक्स्ट से इंडिपेंडेंट सोचोगे तो रियल सेल्फ आपको पता चलेगी। तो ये क्वेश्चन हो गए कि सेल्फ आइडेंटिटी, सेल्फ कंसेप्ट कैसे हमारा बनता है।
ऐसे ही एक आस्पेक्ट है कि सेल्फ का कि मैं मेल हूँ जहाँ मैं फीमेल हूँ, जहाँ मैं बीच में हूँ। जब बीच में बोला जाता है, अगर यहाँ लड़के बैठे होते तो वो हा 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 करके हँसते है ना। आ, तो मुझे नहीं फील अब होता कि मैं अपने आप को खुसरा भी कह देता हूँ, खुसरा कहना है खुसरा कह लो, ये बॉडी के पार्ट हैं प्लस सोशल इंटरेक्शन के। एक्चुअल में तो आप वो हो ना। आ, तो जो जो जब आपको अपने रियल सेल्फ के बारे में पता चलता है तो आप आर्टिफिशियल सेल्फ को भूलने लगते हो। जब आर्टिफिशियल सेल्फ में रहते हो जो society आपको बताती है, तो आप उसके मुताबिक जब पूरा नहीं कर पाते उसको, है ना, उसके अनुसार जी नहीं पाते, तो आप सैडनेस, डिप्रेशन, सुसाइड की तरफ जाते हो। ए that is why तो जो ये जो है GENDER है, GENDER अब पुरानी जो ट्रेडिशनल कैटेगरी है वो बाइनरी है कि दो ही GENDER होते हैं, मेल और फीमेल। जो सेक्स था उसी को, उसी के साथ सिस GENDER इसको बोलते हैं, सिस GENDER उसके साथ जोड़ दिया। सिस GENDER क्या है कि मैं जहाँ कंप्लीटली मेल हूँ, जहाँ कंप्लीटली फीमेल हूँ, है ना। तो एक पर्सन सोचता है कि आज यार मुझे मैं लग रहा हूँ मेल, ले, लेकिन मुझे अपने आप में फीमेल के गुण भी लगते हैं, मैं एग्जैक्ट यहाँ नहीं हूँ, मैं यहाँ हूँ। तीसरा व्यक्ति कहता है कि नहीं यार मैं तो अपने आप को मेल, मुझे तो फीमेल बहुत ज़्यादा अपना आप लगता है। एक फीमेल है वो कह रही है कि यार मुझे तो मैं बॉय ज़्यादा लग रहा हूँ, यहाँ पर वो एग्जिस्ट कर रहा है। तो ये स्पेक्ट्रम है, ये कॉन्टिनम है, है ना, आप कहीं भी हो सकते हो। आ, तो जो बाइनरी था, क्लासिफिकेशन थी, आ, वो तोड़ के न्यू जो GENDER IDENTITY है वो कहीं भी आप फील कर सकते हो, क्योंकि आपको अब फ्रीडम मिली हुई है कि आप जो अंदर फील फीलिंग है उसको बाहर आप व्यक्त कर सकते हो। तो ये जो GENDER IDENTITY है, सिंपल वर्ड वो वाले पिछले वाले याद रख सकते हैं, जहां आपने दो word internal sense, internal sense of their own gender, मैं अपने GENDER के बारे में मैं क्या सोचता हूँ, मुझे क्या लगता है, वो आपकी GENDER IDENTITY है। तो वो क्या हो सकता है, यहाँ लिखा है टोटल का मेल भी हो सकता है, फीमेल भी टोटल हो सकता है, जैसे दोनों भी हो सकते हैं, मैं मेल भी हूँ जी फीमेल भी हूँ, मैं ना मेल हूँ ना फीमेल हूँ, जहाँ मैं सब कुछ और हूँ, कुछ भी आप फील कर सकते हो। इसका बायोलॉजिकल सेक्स से लेना देना नहीं है। आप फील क्या करते हो, अपनी पहचान कैसे अपने आप को बताते हो, वो ज़रूरी है। हिंदी में भी आप ये देख लीजिए कि आप अपने व्यक्तित्व को स्वयं को अपने स्वयं के लिंग के आंतरिक भावना है ये आपकी, ये सेंट्रल आइडिया बता दिया कि आंतरिक भावना है, है ना। और मुझे ये लग सकता है कि मैं पुरुष हूँ, जहाँ पूरी महिला हूँ, मैं दोनों हूँ, मैं कोई नहीं हूँ, जहाँ मैं स्पेक्ट्रम के बीच में कहीं एग्जिस्ट करता हूँ या करती हूँ, वट एवर वर्ड आपने यूज़ करना है।
तो ये हो गया आपका उदाहरण दी गई है, यहाँ से आप नोट कर सकते हो कि पहले किसी को लगता है कि मैं मेल ज़्यादा हूँ, किसी को लगता है मैं फीमेल ज़्यादा हूँ। ये बात यहाँ इंग्लिश में भी की गई है, यहाँ पर भी आप एग्जाम्पल नोट कर सकते हो। इसके बाद सोशलाइजेशन प्रैक्टिस को आपने डिफाइन करना है, वो भी एक वर्ड नोट कीजिए, ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सिम सेंट्रल आइडिया ये कहाँ गया, समाजीकरण प्रथाएँ क्या हैं, है ना। आ, सिंपल है, अगर यहाँ से मैं यहाँ पर ये आ गए आप, ओके, और ये आ गई सोशल सोसाइटी, सोसाइटी और सोसाइटी ने क्या बना रखा है, सोसाइटी ने कुछ नॉर्म्स बना रखे हैं। Norms, norms, norms mean normal, कुछ नॉर्मल प्रैक्टिस है कि कैसे चलना है, नॉर्मल बंदा कैसे चलता है, <laughs> है ना, ऐसे नहीं चलता, ऐसे नहीं चलता। <laughs> तो जब मैं अगर ऐसे चलूँगा, ऐसे चलूँगा तो सब कहेंगे ये क्या है, it mean normal नहीं है। कुछ नॉर्म्स बना रखे हैं, कुछ वैल्यूज़ बना रखी हैं। वैल्यूज़ क्या होता है कि जिससे आ, हमारा भला होता है वो वैल्यूज़ है, है ना, कि अच्छा बोलना है, प्यार से बोलना है, सॉफ्ट बोलना है, ये वैल्यूज़ हैं हमारी। प्यार से रहना है, रिस्पेक्ट करनी है, है ना। तो ये जो नॉर्म्स हैं, वैल्यूज़ हैं, रूल्स हैं, रूल्स सोसाइटी के लॉज हैं, है ना, ये लर्न कैसे ये करता है, L E A R N, इतनी बात है। ये हो गया सोशलाइजेशन प्रैक्टिसेस। कौन सी प्रैक्टिसेस से हम ये लर्न करते हैं, और बेस्ट इसका वर्ड है याद रखने के लिए इंटरनलाइजेशन। इंटरनलाइजेशन, स्पेलिंग गलत हो गए तो माफ कर देना, इंटरनलाइजेशन, अंदरूनीकरण, कि ये जो सोसाइटी के नॉर्म थे अब एग्जैक्ट मेरी पर्सनैलिटी का पार्ट बन गए हैं, इनमें और मेरे में कोई फ़र्क नहीं रहा। जब शुरू में है फ़र्क होता है, उसके बाद नहीं है। तो ये सोशलाइजेशन प्रैक्टिसेस है, यहाँ से पढ़ भी सकते हैं आप, और ये आप उसका जो है इंग्लिश में भी ये देख सकते हैं सोशलाइजेशन प्रैक्टिसेस। ये एक्सपेक्टेशन जो हैं, रूल्स हैं, मैंने वर्ड जो यूज़ वहाँ किए वही यूज़ कर लीजिए। अब मेन क्वेश्चन आपका शुरू हो जाएगा कि फैमिली में सोशलाइजेशन प्रैक्टिसेस जो हैं कुछ नहीं है यार, फैमिली का रोल है GENDER IDENTITY में, तो उसकी जो पॉइंट है मेन आपने डिस्कस करने हैं। First is gendered division of labour. तो हमने बॉयज़ के लिए हर सोसाइटी में और गर्ल्स के लिए डिवीज़न ऑफ लेबर डिफरेंट की रखी कर रखी हैं। तो लड़कियों को हम ज़्यादा लेबर कौन सी देते हैं, ये रहा आगे यहाँ से, हाँ, श्रम कार्य का विभाजन जो है, ये मैंने वो येलो कलर नहीं किए, सॉरी। अच्छा, उनको क्या किया हुआ है कि आप जी वो करो ज़्यादा बच्चों को पालो हाँ किचन का काम करो तो लड़कों को कहते हैं कि बाहर का काम करो। विभेदक उपचार ट्रीटमेंट डिफरेंट है। शब्द क्या याद रखना है? डिफरेंशियल ट्रीटमेंट एक ही वर्ड याद रखना है फ्रीडम तो इसमें मुद्दे भी हैं, एक दो वीडियो भी है कि फ्रीडम किसको ज़्यादा मिलती है। ये सच है कि फ्रीडम अभी भी बॉयज़ को ज़्यादा मिलती है, लेकिन कारण डिफरेंट हैं वेस्टर्न में और इंडियन SOCIETY में ये डिफरेंस है। तो ये डिफरेंस हो गया कि फ्रीडम डिफरेंशियल अच्छा इसको पॉइंट ही बना सकते हो freedom to explore the interest outside the home है ना? गर्ल्स को कम मिल रही है और लड़कों को ज़्यादा मिल रही है। तो ये कल्चरल एक्सपेक्टेशन ये नहीं क्वेश्चन बनाना पॉइंट बनाना क्लोथिंग एंड अपीयरेंस ये अपीयरेंस वाला मेरे लिए मैं कहता हूँ कि ज़्यादा है ना। आप कैसे दिखने चाहिए, लड़के हैं, आप कैसे दिखने चाहिए, आपने सलवार कमीज़ पहननी है, आपने साड़ी पहननी है, ये इंडिया में प्रेशर मिलेगा, है ना। तो वेस्टर्न में जीन्स का वहाँ पर एक्सेप्टेंस होगी, ये फ़र्क होगा। हिंदी में यहाँ तक देख लीजिए, ये हो गया, नेक्स्ट हो गया आपका ये विभेदक व्यवहार, ये पहचान के रूप में ये रंग रूप सांस्कृतिक अपेक्षाएँ। नेक्स्ट है ये यहाँ पर शैक्षिक और कैरियर आकांक्षाएँ। अच्छा ये पॉइंट जो बोल रहा हूँ वो वो क्या करते हैं, रीइंफोर्स करती है SOCIETY. ये वर्ड बार बार यूज़ होना है, रीइंफोर्स, एक्सेप्टेंस, अप्रूवल, ये वाली, है ना। नेक्स्ट है एजुकेशनल एंड कैरियर एस्पिरेशन, तो वो डिफरेंट है। एक वर्ड याद रखो, P S TET C TET में भी आ सकता है, स्टेम। स्टेम क्या है कि ये माना जाता है, स्टीरियोटाइपिंग है कि साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ में बॉयज़ अच्छे होते हैं, लेकिन स्टीरियोटाइपिंग मैंने बोला है असल में ऐसा नहीं है, आपकी पोटेंशियल है, आपने शो करना है। तो ये फिर हो गया कि फैमिली इसको ही रीइंफोर्स कर रही है। आज भी लड़कियां कितनी जो है इस फील्ड में जा रही हैं, मौके मिल रहे हैं, डिफरेंस अभी भी एग्जिस्ट कर रहे हैं। That is why कि फैमिली ऐसे SOCIALISATION PRACTICES में रोल अदा कर रही है। सोशलाइजेशन मैसर मैसेज ये मत बनाइए, ये क्वेश्चन जो हेडिंग बना लीजिए, रोल मॉडल्स। तो रोल मॉडल हमारे सामने कौन से रखे जाते हैं, बेशक वो फिल्मों में से मिलते हैं, बेशक SOCIETY में से, घर में से मिलते हैं, वो डिफरेंट है। तो बॉयज़ को एजर्टिव ज़्यादा बोल, अपनी बात रखने वाले, इंडिपेंडेंट ऐसे इनकरेज किया जाता है, और इनको जो गर्ल्स को ओबीडियंट और नर्चरिंग। हिंदी में साथ में ये पॉइंट था, हो गया ये वाला।
ये वाला है ना, सामाजिक संदेश रोल मॉडल हो गया था, और ये संचार पैटर्न भाषा। नेक्स्ट है ये वाला यार पिछले वाला फिफ्थ भी रहता है, माता पिता लड़के को दृढ़ स्वतंत्रता, ये वाला समाजीकरण संदेश और रोल मॉडल हो गया। हाँ, छः छठवां है भाषा, ये कॉमन पॉइंट है, कहीं भी आप जड़ सकते हो। लैंग्वेज कैसी है, लैंग्वेज बॉयज़ के लिए डिफरेंट और गर्ल्स के लिए डिफरेंट यूज़ होती है। तो हम कहते हैं मेरा शेर पुत्र आ गया, शेर उस उनको ज़्यादा हम ऐसे कहती हैं कि स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग बनना है। तो ये हमारी एग्जाम्पल इजीली दी जा सकती है कि ये डिफरेंस है। कभी कहा है मेरी शेरनी पुत्री आ गई, अगर कहा जाता है तो रिलेटिवली कम। धार्मिक धर्म का रोल आ, आ गया, नेक्स्ट पॉइंट ये बना सकते हैं। धर्म सोशलाइजेशन, इतना लंबा पॉइंट नहीं बनाना, हाँ क्योंकि सोशलाइजेशन है इसलिए ये साथ में ऐड कर दिया। रिलीजियस एंड कल्चरल प्रैक्टिस है, यहाँ रिलीजियस कल्चर की बात करेंगे। रिलीजियस काफ़ी सेरेमनीज होती हैं ना, कितनी रिचुअल्स होती हैं, तो उसमें स्पेसिफिक रोल होते हैं। मैं बड़ी अजीब बात करने लगा हूं कि कुछ धर्म में इंडिया में क्या होता है, जब लड़कियों को पीरियड्स आए होते हैं तो उनको पाठ पूजा करने नहीं दी जाती, लंगर नहीं पकाने दिया जाता, लंगर में सेवा नहीं करने दी जाती। अभी तक ऐसी गंदी सोच से भी कई धर्म प्रैक्टिसेस चल रही हैं। इसका मतलब क्यों ऐसा माना जाता है कि कि उस वक्त उनकी एनर्जी, वो सेक्सुअल बिहेवियर उनका होता है। आप हैरान हो गए, लंदन में हुई रिसर्च में मैंने एक वीडियो में बताया था कि 90-92% जो एनर्जी है, थिंकिंग है मेल की, वो सेक्सुअल ही होती है। वो हर वक्त होता है तो सब कुछ कर सकता है। फीमेल को एक एक साइकिल में से गुजर के, वो नेचुरल साइकिल है, उसी के कारण आपका जन्म हुआ, उसी के कारण मदर वो बनती है और ये सृष्टि चल रही है, ये सर्वाइवल चल रहा है। तो उस उसको उसको ये मेल पर्सन की सोच ने, जहाँ पर धार्मिक की सोच ने ऐसे डाउनवर्ड साबित कर दिया है। सो ऐसा नहीं है, आप भी वैसे ही आ, वैसे नहीं उनसे अच्छे हो आपकी एनर्जी। तो अगर वो मानते हैं कि उस वक्त डाउन जाती है जब सेक्सुअल होती है, तो मेल तो हर वक्त सेक्सुअल ही रहता है। <laughs> कभी कभी हो सकता है कि चांस बाय चांस हो जाए। नेक्स्ट है मीडिया इन्फ्लुएंस। मीडिया सिर्फ इतना, और पॉपुलर कल्चर अलग से पॉइंट भी बना सकते हो, है ना। तो टेलीविज़न है, मूवी है, सोशल मीडिया है, ये क्या करता है, जेंडर रोल डिपिक्ट करता है, कौन से बायस हैं, मेल और फीमेल वहाँ इक्वल नहीं है। That is why socialisation में अब देखो एक बच्चे, लड़की है, वो रोज़ देखती है कि मेकअप ऐसे होता है, ऐसे होता है, उनको दिखाया जाता है। तो अगर ऐसे होता है, मेकअप होता है, तो वो मेकअप ही करेगी ना, वैसे ही करेगी। और फीमेल मेल अगर लिपस्टिक लगा ले तो बाप भी कहता है, सोसाइटी सभी कहते हैं कि यार तू लड़का होके लिपस्टिक लगा रहा है, तो आपको ये बातें भी अजीब लग रही होगी। तो मीडिया वैसे ही रोल मॉडल हमारे आगे रखता है। जो पेरेंटल एक्सपेक्टेशंस हैं, ये रहा अपेक्षाएं और दबाव, ये ज़्यादा ज़रूरी है, दबाव ज़्यादा ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं है मतलब पॉइंट है इम्पॉर्टेंट।
तो बॉयज़ में expected to excel academically ये प्रेशर होता है कि तू ज़्यादा पढ़, क्योंकि तूने कमाना है, तूने घर चलाना है, इतनी बात है है ना। फीमेल से ऐसा आ, कम एक्सपेक्ट किया जाता है। Influence of extended family, extended family का क्या कंसेप्ट है कि नेबरहुड है, आपका मोहल्ला है, उसके बाद रिश्तेदार हैं, वो भी प्रेशर डालते हैं। आ, देखो मैरिज कराने का, बच्चा लेने का प्रेशर डालते हैं, वो प्रेशर पेरेंट लेते हैं, इतना ज़्यादा लेते हैं और लेके बच्चे को देते हैं, फिर कहते हैं सैड हो जा, फिर सुसाइड कर ला, वह कहता है मैं चाहती नहीं हूँ कि तू कर ले। तो ये, ये हम दोगली लाइफ जो जी रहे हैं ना, तो ये जीनी बंद कीजिए, इसीलिए ये टॉपिक ऐसे लगे हुए हैं। एक्सटेंडेड फैमिली एंड कम्युनिटी, है ना, तो उसी का उसका रोल भी है। आ, हिंदी में साथ में कर लें, ये टेंथ ये पॉइंट है, विस्तृत जो परिवार है, समुदाय, उसका प्रभाव है। विवाह और रिश्तों की उम्मीदें। <laughs> तो ये देखिए आपके मैरिज, मैरिज जब होती है, दो जाने प्रेमी प्रेमिका जो होते हैं, तो वो उनमें से डिसीजन मेकर ज़्यादा कौन होता है, कौन डोमिनेट करने लगता है, है ना। तो किसने क्या, दोनों ने, अब चेंज आ रहा है, कई एजुकेटेड जो हैं वो कहते हैं हम दोनों ही कमाएंगे, तो कई कहते हैं नहीं मैं कमाऊंगा लेकिन तुम, तुम जो है घर का, घर को संभालोगी। ऐसी एग्जाम्पल है मेरे रिश्तों में है, आ, मेरी मासी जी का लड़का जो है वो घर संभालता है और उनकी डॉटर इन लॉ जॉब करती है। तो ये इस एग्जाम्पल को भी हमें कम्युनिकेट करना है कि कोई भी रोल है यार, खुश होने चाहिए, आप खुश हो तो सब कुछ है। रीइंफोर्समेंट ऑफ मॉडेस्टी के जी रिस्पेक्ट, रिस्पेक्टेबिलिटी, ये हिंदी में भी देख लेते हैं क्या है, शील और सन, सम्मान की सुदृढ़ीकरण, कि तुम शील सेक्सुअल नहीं लगनी चाहिए, फीमेल नहीं लगनी चाहिए। तो यहाँ पर एक डिबेट है सेक्सुअलिटी एंड सेफ्टी, इसको साथ साथ में लेके चलना है। लेकिन हाँ, ये society कहती है कि तुम्हारा पहरावा ऐसा होना चाहिए कि वो सेक्स दिखाई ना दे, सेक्स स्टिमुलेट ना हो, ठीक, ये कल्चरल आस्पेक्ट है। नेक्स्ट है लड़कों को आ, ये जो हो गया, हाँ, गतिशीलता और सहकर्मी प्रभाव, इंग्लिश में क्या है, ये रहा point, sibling dynamics and peer influence. आप इतना पॉइंट याद रखो, सिबलिंग एंड पीयर। तो ये क्या बनते हैं, मॉडल। यहाँ पर लिखने लगा हूँ मॉडल। आप छोटे हो, है ना, ये आपका बड़ा ब्रदर है जहाँ सिस्टर है, तो वो मॉडल बनते हैं। मॉडल मीन कि आप उनको देखते हो, सुनते हो और वैसा ही बनते हो। ओ तो ये भी होता है, society ऐसे सोशलाइजेशन मॉडलिंग करती है। GENDER नॉन कन्फर्मिटी, ये आपको डिफिकल्ट लगेगा, सिंपल है। कन्फर्मिटी के सोशल रूल्स की, नॉर्म्स की पालना करना, नॉन कन्फर्मिटी के मैंने पालना नहीं करनी। जब आप पालना नहीं करोगे किसी society में, फैमिली में, कल्चर में, तो आपको ताने मेने ऐसे मिलेंगे, कमेंट मिलेंगे, वो आपको स्ट्रेस देंगे, स्ट्रेस सैडनेस की तरफ लेके जाएंगे। ये आप सैडनेस से बचना, बचने के लिए फिर नाटक करोगे कि मैं आपके रूल की पालना कर रहा हूँ। देखा, सोशलाइजेशन फिर करवा ली ना, आ, मना लिए। Intersection of, interaction of caste, class and religion. तो यहाँ पर ऐसे अगर समझना है यहाँ पर, लेकिन ये, ये क्या लिखा है, कास्ट, ये कास्ट, क्लास है ना, रिलीजन, रिलीजन, तो इनकी डिवीज़न है। मान लीजिए कास्ट है एक दो तीन चार, क्लास है एक दो तीन, lower class, average class, upper class, ऐसे ही लोअर कास्ट, हाँ अपर कास्ट, ऐसे ही है, है नहीं है एक्चुअल में, जो प्रैक्टिस है उसकी बात कर रहा हूँ। तो religion A B C D है ना, तो ये लोअर क्लास इस लोअर कास्ट लेकिन रिच है, उसकी प्रैक्टिस डिफरेंट होगी। अगर वो पुअर है तो उसकी प्रैक्टिस डिफरेंट होगी। अगर वो लोअर कास्ट का रिलीजन ये है तो उसकी प्रैक्टिस डिफरेंट होगी। अगर लोअर कास्ट अमीर से हो आप फैमिली से और वो उसका धर्म ये है, तो ये वेरी करता है। ये बहुत इंटरसेक्शन बहुत सी होंगी, लेकिन आपने सिर्फ ये बताना है कि उनके लेवल्स पर ये डिफरेंस पाए जाते हैं। ये आपकी जेंडर प्रैक्टिस डिपेंड करती है कि आप कौन सी कास्ट और आपकी क्लास कितने अमीर गरीब हो और आपका धर्म कौन सा है, क्योंकि तीनों ये प्रभावित करते हैं। तो ये रहे पॉइंट्स जो थे, ये लिंग गैर अनुरूपता हो गया, और ये पंद्रहवां जाति वर्ग और धर्म के साथ अंतर्विरोध है इसका, ठीक। तो इन पॉइंट्स को याद कैसे करना है, ये कंक्लूडिंग पॉइंट है, ये भी देख सकते हैं। अब इसको याद कैसे करना है, आ, मैंने ऐसे किया है कि जेंडर के पेपर में जो मोस्ट कॉमन पॉइंट बनते हैं, अगर आप किसी क्वेश्चन में फंस जाते हो तो ये पॉइंट का आ, जो आसरा ले सकते हो। तो वो क्या लिखा है, जेंडर के कॉमन पॉइंट्स, के भी यहाँ लिख सकते हो, जेंडर के कॉमन पॉइंट्स फाइनल, है ना, जेंडर के फाइनल कॉमन पॉइंट्स ऐसे भी लिख सकते हो। तो इनमें से कौन-कौन से पॉइंट निकल के आते हैं, आर से क्या है, ये आर से यहाँ पर है री इन्फोर्समेंट रिलीजन, ये हो गए। और सी से कौन से आ रहे हैं, यहाँ पर डाउनवर्ड लिस्ट बना रहा हूँ। ये सी के यहाँ पॉइंट, चलो यहाँ लिख देते हैं। ये हो गया कल्चर, दूसरा हो गया कैरियर और तीसरा हो गया कम्युनिटी। अब तीसरा यहाँ पर एम एम बार बार आ रहा है, ये दोनों एम के ये पॉइंट बनाएंगे, ये कलर नहीं लेंगे, ये वाला ले लेंगे। दोनों एम को यहाँ पर खींचा है, यहाँ पर ले आया हूँ मैं। एक तो एम का बन गया मॉडल, मॉडलिंग, दूसरा बन गया मीडिया। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कॉमन पॉइंट है। आ, ये एन का नहीं बनता, नॉन कॉन्फॉर्मिटी यहाँ नहीं होगा, पॉइंट्स में से कोई नहीं बन रहा। हाँ, एफ के बन रहे हैं, एफ के बन रहे हैं कौन से, एफ से फ्रीडम है और साथ में फैमिली हो सकती है, फैमिली। और फैमिली से रिलेटेड जो आ, आ, जो पॉइंट्स बनते हैं तीन है। फैमिली में ही आ, शब्द पेरेंट भी आता है, पेरेंट्स भी आता है, सिबलिंग भी आता है। अब मैं जोड़ नहीं रहा हूँ फैमिली में कौन कौन होता है, इससे मैंने लर्न कर ले चार चार पॉइंट। फैमिली में पेरेंट्स हो गए, सिबलिंग्स हो गए, है ना, रिलेटिव्स हो गए, रिलेटिव्स हो गए, और इसी के साथ पीयर, पीयर ग्रुप, बेशक वो फैमिली में नहीं होता, आपका क्लासमेट जो होते हैं, एज मेट होते हैं, उनको बोलते हैं। आ, ये पॉइंट हो गए। और एल से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बन रहा है कौन सा, रेड वाला, लैंग्वेज, लैंग्वेज, ओके, और लेबर, डिवीज़न ऑफ लेबर। ये पॉइंट हमारे बने हैं कॉमन, ये आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा इस जो पेपर है उसमें दो चार पॉइंट और है, ये जो ये यही जो डिस्कस किए हैं ना, ये वाले, ये पॉइंट बड़े छोटे हो गए ना <laughs> तो इनको करना है तो यहाँ पर जाके कलर कौन सा लेंगे, ये वाला ब्लू वाला ले लेते हैं। तो इंस्पायर आपने, मैंने लिखा है यहाँ पर इंस्पायर, चलो आगे लिख लेते हैं, ये कॉमन हो गए। यहाँ पर इंस्पायर, तो इनसे क्या पॉइंट बनते हैं जो not normal है, ये है इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शनैलिटी, ओके, जो कास्ट, रिलीजन, क्लास की बात की है। एन से बनता है नॉन कॉन्फॉर्मिटी, नॉन कॉन्फॉर्मिटी, है ना। आ, और आर से वैसे रिलीजन हो चुका है, री इन्फोर्समेंट भी हो चुका है, हम पीछे वैसे कर चुके हैं, ये बाकी बच बचते हैं। हाँ, पी से जो, हाँ, और कोई पॉइंट नहीं बचा, it means सारे कॉमन में हमने ज़्यादातर कवर कर लिए हैं। तो ये क्वेश्चन आप ऐसे लर्न कर सकते हो पॉइंट्स। Thank you.